आरक्षण बस बोला जा रहा है, मिल रहा है, लेकिन आरक्षण मिल नहीं रहा है।
अगर ये नहीं होएँगे तो पूरे हम महाराष्ट्र के अंदर ये आंदोलन छेड़ेंगे, रास्ता रोको करेंगे और ये सरकार के खिलाफ हम जंग लड़ेंगे। अभी देखा हाँ अभी नहीं कि नेक्स्ट टाइम में देखा नहीं कि आपने कि बच्चे ने कुछ पानी के घड़े के इसमें से पानी लिया, उसको टीचर ने विधवा महिला जो हो गई है उनको कुछ तभी मतलब कुछ दिया नहीं, खाली पेपर में दिया है कि इतना इतना पैसा दिया है, इतना दिया है, मगर अभी तो कुछ मिला नहीं है।
छुआछूत है? राजस्थान में। आप आप
अभी हमसे कास्ट सर्टिफिकेट मांगते हैं और कास्ट सर्टिफिकेट हम लोग देता नहीं महाराष्ट्र गवर्नमेंट।
मैं शिखा सिंह अभी दिल्ली के जंतर मंतर पे मौजूद हूँ। आरक्षण की मांग आम नहीं रह चुकी है अभी के टाइम में। आरक्षण के लिए लोग, तमाम लोग यहाँ आते रहते हैं अलग अलग जगहों से, भारत के अलग अलग कोने से। लेकिन अभी जो लोग मेरे साथ मौजूद हैं ये महाराष्ट्र से आए हुए हैं। ये इन सारे लोगों की मांग है। आप एक बार पोस्टर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। सेव रिजर्वेशन और क्या है, हाँ, सेव रिजर्वेशन मूवमेंट, आरक्षण बचाओ मूवमेंट, आरक्षण वालों मिलाओ हाथ, चलो दिल्ली एक साथ संसद भवन भवनावर विशाल धरने आंदोलन पे हैं ये लोग।
चलो दिल्ली एक साथ।
इन लोगों की आप लोगों ने पोस्टर देख के आपको पता चल गया होगा कि ये लोग आरक्षण की मांग कर रहे हैं और महाराष्ट्र से आए हैं। आरक्षण तो मिल रहा है सबको, तो फिर क्या दिक्कत है?
आरक्षण बस बोला जा रहा है, मिल रहा है, लेकिन आरक्षण मिल नहीं रहा है, यही हम कहना चाहते हैं।
हम्म तो जो बोल रही सरकार की S C S T O B C को आरक्षण दे रहे हैं तो वो गलत है? कौन सी कैटेगरी से आप आती हैं?
जी हाँ, हम लोग एस सी एस टी से आते हैं। S C S T में नहीं मिल नहीं, लेकिन जिसको मिल रहा है, अगर इतना आरक्षण मिलता होगा तो हमारे लोग पीछे नहीं होते आज तक।
S C S T वालों को तो मिल रहा है, लोग बोलते भी हैं कि लोग आरक्षण ले लेके,
समझ में आई बात? मिलता है तो हम लोग यहाँ खड़े नहीं होते।
लेकिन जो लोग जनरल कैटेगरी में है वो लोग तो हमेशा तंज कसते हैं, बोलते हैं कि अरे इन लोग के आरक्षण के बलबूते से इतना ज़्यादा आगे बढ़ गया है, लोग अमीर होते जा रहे हैं, ये लोग अब आरक्षण ख़त्म कर दो पूरी तरह से।
आरक्षण अगर ख़त्म करे तो देश का उद्धार कैसे होगा, देश का विकास कैसे होगा? वो तो बड़ी बात है ना। अगर हम हमारा देश का विकास आरक्षण पे ही पूरी तरह डिपेंड है। अगर आरक्षण ख़त्म हो गया, क्योंकि जब से ज़्यादातर गरीबी उन लोगों के बीच में ही है जो एस सी एस टी है, जिनको शिक्षा शिक्षा नहीं मिल पा रही है पूरी तरह से। अगर उनको ही शिक्षा नहीं मिल पा रही है, नौकरी नहीं मिल पा रही, वो अगर आगे ही नहीं बढ़ पाए तो हमारा देश का विकास भी नहीं होगा। यही तो मुद्दा है।
लेकिन जो लोग कहते हैं कि आरक्षण मिल रहा है, वो लोग तरक्की कर रहे हैं, बाबा साहेब ने कहा था दस साल तक के लिए देने के लिए, बहुत लोग ऐसे तमाम ले, लेकिन उनको नहीं पता है दस साल तक क्या था पूरा मामला, किसी को नहीं मालूम है। लेकिन बाबा साहब ने कहा था कि संविधान में दस साल तक आरक्षण देना है, उसके बाद ख़त्म कर देना है, ऐसा कुछ।
वो उन्होंने इसके रा, हाँ हाँ बाबा
पैटर्न एग्रीमेंट केलेला बाबा साहेबांनी।
हम्म क्या हुआ?
बाबा साहब ने पूना पैटर्न में एग्रीमेंट किया था जब गांधी जी, महात्मा गांधी जी उपोषण यरवाड़ा जेल में बैठे थे, तब बाबा साहब ने ना इलाज मतलब कि खुद को कि अपना समाज छोटा सा है, पिछड़ी हुई जात है, तो उसके लिए उन्होंने पीछे हटकर उन्होंने पुणे पैटर्न करार पे उन्होंने साइन की और उसके अंदर दस साल का आरक्षण करना मंजूर करना पड़ा उनको, क्योंकि समाज छोटा था, उन पढ़ा लिखा नहीं था, एजुकेशन नहीं था और कुछ ना समाज था, इसके लिए उनको इलाजन मतलब इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर वो लिखना पड़ा कि दस साल में आरक्षण करना है करके।
हम्म
ये ऐसी बात है। रही दूसरी बात, मेरा ये कहना है कि बाबा साहब ने जो आरक्षण की मांग की थी, तो मेरा ये कहना है और बाबा साहब का यही कहना था कि आरक्षण समझो आर्थिक परिस्थिति में जो समझो मराठा समाज का है, ब्राह्मण समाज का है, कि उसको समझो कि वो उसके पिताजी बोलो या घर वाले बोलो कोई पूजा पाठ करने वाला है तो उस कॉलेज में बच्चा मतलब मराठा समाज का है, ब्राह्मण समाज का है, तो उसको उसको ही आरक्षण मिलना चाहिए, क्योंकि उसको आर्थिक परिस्थिति का प्रॉब्लम है। इसके लिए जो बड़े बड़े जाट है जिनको खेती बाड़ी सब कुछ है,
तो ब्राह्मण भी तो बड़े बड़े परिवार में है,
नहीं बहुत सारे गरीब भी है ना, जैसे कि पूजा पाठ करने वाले।
तो उन लोगों को भी तो ईडब्ल्यूएस से आरक्षण मिला है।
कितना मिला? टेन परसेंट मिला है, टेन परसेंट मिला।
हाँ, तो आप क्या चाहते हैं उसको कितना मिले?
नहीं, मैं वो नहीं चाहता हूँ, मेरा उनको मिला है वही चाहता हूँ मैं, जैसा कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया अधिकार वही मिलना चाहिए। मगर S C S T O B C N T V J N T जो आज भी आरक्षण के लिए तरह से आप जो बोल रहे हैं कि मिला है, पेपर पे मिला है, मगर स्कूल कॉलेज मेडिकल कॉलेज में जा रहे हैं तो उधर क्या हो रहा है मन में कि S C S T caste का सर्टिफिकेट लगा रहे हैं, मगर नीचे के टेबल से उनसे पैसा ले के एम बी बी एस की करने के लिए, एम बी बी एस या एम डी करने के लिए जो भी रहेगा तो उनके दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख, पचास लाख, एक करोड़ की डिमांड की जा रही है। तो ये किधर बंद होना चाहिए।
स्कूलों में डोनेशन आज भी लिया जाता है।
कुछ लोग आपने ब्राह्मणों के लिए बोला कि आपका दिल बहुत बड़ा है, लेकिन आपने बोला कि ईडब्ल्यूएस मिलना चाहिए और मिल भी रहा है जनरल कैटेगरी को, लेकिन वही लोग जो कुछ लोग विरोध करते हैं कि जो एस सी एस टी वाले हैं इनके पास टैलेंट नहीं होता, सिर्फ आरक्षण के दम पे ही जी रहे हैं।
नहीं नहीं मैडम, ऐसा नहीं है। देखो आ, मैं टेंथ स्टैंडर्ड में सिक्सटी फाइव परसेंट लाया, बरोबर है, ट्वेल्व में लाया सेवेंटी फाइव परसेंट में, तो ब्राह्मण लड़के लड़की लोग थे मेरे साथ में, उन्होंने बहुत कुछ लाया। मगर मैं जब छोटा था तभी मेरे घर वाले माँ बाप जबकि रास्ते के फुटपाथ के ऊपर काम कर रहे थे, तब मेरे को पढ़ने के लिए एक लाइट का खंबा था, जबकि ब्राह्मण लोग को जो भी बड़े ऊंची जात के लोगों को घर दार सब बैठने पढ़ने के लिए, मगर मेरे साथ में और भी कुछ थे तो उनको है ना, वो भी मेरे साथ में रोड के ऊपर बैठ के पढ़ाई करते, तो उनको ही आरक्षण मिलना चाहिए। जिसको सब सुविधा मिल रही है तो उनको नहीं, मैं ये चाहता हूँ, बस ये मेरा।
जातिवाद भी है, छुआछूत, छुआछूत है
अभी भी है ना, अभी देखा, हाँ अभी नहीं कि नेक्स्ट टाइम में देखा नहीं कि आपने कि बच्चे ने कुछ पानी का घड़े के इसमें से पानी लिया, उसको टीचर ने राजस्थान, बरोबर कि नहीं, ये हो गया ना, वो यही हो गया ना एग्जाम्पल।
राजस्थान में। हम्म तो अभी मान लीजिए कि आर्थिक रूप से तो बढ़ जाएँगे, लेकिन जो सामाजिक में जो सामाजिक बराबरी नहीं मिल रही वो उससे कैसे लड़ेंगे?
देखो ये सरकार को हमने पम्पलेट के द्वारा, इधर धरना आंदोलन के द्वारा ये संदेश भेजा है। कुछ हमारे जो वरिष्ठ है वो भी शिष्टमंडल मिलने गए हैं। अगर ये नहीं होएंगे तो पूरे हम महाराष्ट्र के अंदर ये आंदोलन छेड़ेंगे, रास्ता रोको करेंगे और ये सरकार के खिलाफ हम जंग लड़ेंगे।
हम्म आरक्षण की मांग आम नहीं है, आपके तरह बहुत सारे लोग आरक्षण की मांग करने के लिए आते हैं, कभी झारखंड से, कभी बिहार से, कभी महाराष्ट्र, हर जगह से आते हैं। लेकिन जैसा कि कॉन्स्टिट्यूशन में बाबा साहब ने राइट दिया है आरक्षण के लिए, लेकिन फिर भी नहीं मिल पा रहा है, इसका जिम्मेदार कौन है?
सरकार है, सरकार जिम्मेदार है इसका।
हम्म। लेकिन सरकार तो कहती है हम ओबीसी समाज के बेटे हैं और हम गरीबों के लिए, एससी एसटी के लिए काम करते हैं।
अगर जब समझो एक वो जब समझो एक्ट बनाया, हाँ समझो एक्ट बनाना चाहिए, जो वरिष्ठ अधिकारी है, जब समझो रूल्स निकाला है कि आरक्षण दो करके, मगर वो आरक्षण दबाया जाता है तो उसके ऊपर कार्रवाई होना चाहिए।
एक्ट नहीं बना है ना, एक्ट बनने की आवश्यकता है।
किसके ऊपर? जो सरकारी अधिकारी है या जो भी जो नियम नहीं पाल रहा है उसके ऊपर आरक्षण ये होना चाहिए, अटैक होना चाहिए कि जैसे कि
आपने एक पोस्टर पे बहुत ही आप चित्र देखेंगे, बहुत ही आकर्षित करने, एक तरफ बाबा साहब की तस्वीर है और एक तरफ वाल्मीकि
वाल्मीकि ऋषि है,
वाल्मीकि ऋषि
ऋषि,
वाल्मीकि ऋषि है जो इन्होंने है, ये वाल्मीकि ऋषि है, हाँ भगवान वाल्मीकि।
भगवान वाल्मीकि
जो वाल्मीकि लोग जो है वो सफाई कार, कामगार में काम करते हैं, जबकि हमारे थाने के इसमें चार लोग जो गटर का चैम्बर खोल के उसी के अंदर एक बचाने गए तो दूसरा भी मर गया, तो उसके ऊपर कोई भी ये चारों लोग को हम लोग ने घर पे जाके पूछताछ की, हमारे वरिष्ठ तानसेन भाई नन्ना और ईश्वर सिंह झंझोड़, इन्होंने सब जाके पूछताछ की, तो उधर से कोई विधवा महिला जो हो गई है उनको कुछ तभी मतलब कुछ दिया नहीं, खाली पेपर में दिया है कि इतना इतना पैसा दिया है, इतना दिया है करें, मगर अभी तक कुछ मिला नहीं है।
मर गया। आप आप कल्पना कीजिए कि भारत जो है अपना पचहत्तरवां अमृत महोत्सव मना रहा है। लोग कह रहे हैं कि अमृत काल है और कुछ लोगों के लिए ये अमृत काल अमृत काल नहीं रह गया है। जहाँ पचहत्तरवां जो है वर्षगांठ मना रहा है, आज़ादी का महोत्सव मनाया जा रहा है, वहीं पे आज भी छुआछूत और आज भी लोग आरक्षण के लिए बेचैन हैं, लोग तड़प रहे हैं कि कब हमें आरक्षण मिलेगा, कब हमें अपनी अपने अधिकार मिलेंगे, जो बड़े बड़े जनरल कैटेगरी वालों के द्वारा, ब्राह्मणों के द्वारा दबाया जा रहा है, जिसके पास आर्थिक स्थिति से आर्थिक जो आर्थिक रूप से मजबूत नहीं है वो पैसे भी नहीं दे सकते। उनके पास एक ही जो है हथियार है, वो है शिक्षा, जिसके वजह से वो लड़ रहे हैं। और आज भी आप देख रहे हैं कि बहुजन जो है, दलित, S C, S T, O B C हमेशा लड़ते आया अपने हक अधिकार के लिए, अपने पढ़ाई के लिए। हालांकि अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो आगे बढ़ रहे हैं, जो S C, S T, O B C में जो लोग हैं वो बढ़ रहे हैं आगे, लेकिन अभी भी राजनीतिक, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से पीछे हैं। क्या वजह है इसकी?
वजह मैडम क्या है मालूम है क्या, सरकार ने एक सिस्टम मंडल रखना चाहिए कि जैसा कि हर जनगणना होनी चाहिए, जैसा कि उन्नीस सौ बहत्तर नाइनटीन सेवेंटी टू में जो ये हुआ था, उसके बाद में वो लोग ने कभी ये किया नहीं, जनगणना की नहीं कि बाबा घर घर में जाके जनगणना करना चाहिए कि बाबा इसका इसका इनकम कितना है, क्या है। कोई कोई क्या करता है कि इनकम प्रूफ कम दिखाता है, तो उसके ऊपर एक रोक लगाना चाहिए, किधर तरी अंकुश रखना चाहिए। तो सचमुच ये गरीब है या ब्राह्मण भी है या S C S T O B C, सचमुच ये शिक्षा के लिए हाँ उनको।
उनको पहले प्रायोरिटी देनी चाहिए।
तो जनगणना की आपने बात बहुत अच्छी कही, लगातार मांग उठ रही है पूरे देश से कि जनगणना होनी चाहिए, जिसका जितना अधिकार है उसको उतना मिलना चाहिए, जिसकी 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 जितनी संख्या भारी उसकी इतनी हिस्सेदारी, मैंने कई बार सुना है और आप लोग भी बोलते हैं, सुनते हैं। तो क्या लगता है कि कब तक जनगणना, क्योंकि जब सरकार जब 2014 में सत्ते में आई थी, हमारे प्रधानमंत्री जब सत्ता भार संभाले थे तो उन्होंने कहा था उससे पहले कि हम आएंगे तो जनगणना ज़रूर कराएंगे, लेकिन आज आठ साल नौ साल कंप्लीट हो चुके हैं, आज तक कुछ नहीं हुआ। क्या वजह है?
इनकी वजह कैसे है मालूम है क्या कि आज प्रधानमंत्री पूरे महाराष्ट्र के सामने या पूरे देश के सामने दौरा कर रहे हैं या कुछ काम कर रहे हैं और सब देखा जाए तो उनका जो काम कार्यकाल जो है वो अच्छा है, जैसा कि मेट्रो है, रही दूसरी बात जैसा कि बुलेट ट्रेन है, जैसे
बुलेट ट्रेन आ गया,
वंदे भारत आ गया,
हाँ वंदे भारत आ गया,
वंदे भारत।
वंदे भारत चालू हो
हाँ वंदे भारत आया।
आज हाँ वंदे भारत तो चालू है, लेकिन वो बार बार एक्सीडेंट का शिकार हो रहा है, उसके लिए आप क्या कहेंगे?
नहीं
उसमें भी लोग कहते हैं कि अरे अभी तो लॉन्च हुआ है और बार बार वो टूट फूट रहा है।
नहीं देखो टेक्नोलॉजी का ये मसला है, इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी का मसला है, वो सब क्लियर हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं।
हाँ
जैसा कि प्लेन ऊपर से उड़ता है कभी क्रैश हो जाता है, बरोबर ना, वैसा वो, वो तो ज़मीन पे चलने वाली
हम्म
वो तो अपने हाथ में नहीं होता ना,
पटरी के वो हो जाए, हाँ ऐसा है,
हम्म
टेक्नोलॉजी कब कब धोखा दे दे।
टेक्नोलॉजी का पार्ट है वो। बस इसी बात में जब
लेकिन जो अपने हाथ में है वो तो हम कर ही सकते हैं।
मेन मुद्दा क्या है,
क्या लग रहा है कि आरक्षण को लेके आप लोग मांग कर रहे हैं, लेकिन अभी तक सुनवाई नहीं हो रही है?
मेन मुद्दा क्या जैसा आप बोल रहे हैं ना, सब आरक्षण मिल रहा है, उसे पेपर मिल रहा है। अभी कितने जॉब्स हैं ये sixty percent job S C वाले के, एस टी वाले के बोल के आ रहे हैं।
हम्म
जब हम लोग फॉर्म भरते हैं तो उसमें से देखा नहीं कि कोई कितने लोगों को मिला। आप लोग जो जो दिखा रहे, जो हाईलाइट हुआ, एक जन हाईलाइट हुआ, चलो एस टी में से एस सी में से एक जन डॉक्टर बन गया, आप उनको दिखा रहे हो। लेकिन जो बाकी जो आप सिक्सटी परसेंट दिखा रहे हो, सिक्सटी में थर्टी लोग को जॉब मिलना चाहिए ना, थर्टी लोग को भी नहीं मिलता, टेन परसेंट मिलना चाहिए, वो भी नहीं मिल रहा है। अभी कॉलेज में एडमिशन करने जाओ तो उनको पैसा मांगते हैं। जब आरक्षण हमको दिया गया है तो हम क्यों पैसा भरे? जो लोग पैसा भरे सिक्सटी थाउजेंड सेवेंटी थाउजेंड भर रहे हैं, हमको भी साथ में भरना पड़ रहा है। ऐसा बहुत जगह बहुत कुछ हो रहा है। और जहाँ पे अगर आरक्षण के लिए हम लोग फॉर्म भर भी दिया मैडम, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट रेलवे के बारे में सब देता है, तो अभी हमसे कास्ट सर्टिफिकेट मांगते हैं और कास्ट सर्टिफिकेट हम लोग देता नहीं महाराष्ट्र गवर्नमेंट। कास्ट सर्टिफिकेट भरने जाएगा तो बहुत कुछ पेपर मांगते पेपर मांगते। मेन कास्ट सर्टिफिकेट मिलेगा तो हमारा आगे का काम होएगा बहुत। इसके लिए हम लोग आरक्षण का इसके लिए मांग कर रहे हैं, तो हमारा आरक्षण का काम पूरा हो जाए इसके लिए।
देखिए, लगातार आरक्षण की मांग उठ रही है और आरक्षण मिलना भी चाहिए, क्योंकि जो दलित लोग हैं, जो OBC S C S T समाज से आते हैं, वो लोग अभी भी पूर्ण रूप से जो है मजबूत नहीं हो पाए हैं। अभी भी आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, राजनीतिक रूप से बहुत पीछे हैं और सक्सेस करने के लिए आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो मेरी आप सभी से एक गुजारिश है कि अगर आप S C S T O B C समाज से हैं और आप अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो पढ़ाई ज़रूर कीजिए। हाँ बोलिए आप।
फॉरेन यूनिवर्सिटी में भी हमें रिजर्वेशन की मांग की है, जिससे कि हमारे लोगों को आगे हाँ विदेश में भी पढ़ाई का मौका मिले, अवसर मिले और आगे बढ़े।
हम्म। वो विदेश में पढ़ाई।
क्योंकि उनको वहाँ पे भी कोई बोलते हैं ना कि वहाँ पे भी बहुत POLTICS चलते, वहाँ पे भी बहुत फॉर्म ये चलते हैं, क्योंकि वहाँ उनको चांस नहीं दिया जाता। एक तो INDIA से है, ऊपर से S C S C S T category में है, तो इसके लिए मुझे लगता है वहाँ पे भी रिजर्वेशन की आवश्यकता है।
देख सकते हैं हर जगह लोग जो बहुजन है वो जाग चुका है, दलित जो है, एस सी एस टी जो है अब पढ़ाई कर रहा है और इसी के लिए ये मांग कर रहे हैं कि जो कॉलेज यूनिवर्सिटी में है हमें अपना अधिकार मिले ताकि हम M B B S, doctor, collector ये सारी चीज़ें बन सकें। बाबा साहब ने कहा था कि शिक्षा उस शेरनी का दूध है, जो पिएगा वो दहाड़ेगा। तो आप लोग बहुजन से, एस सी एस टी से, ओबीसी से यही गुजारिश है कि आप लोग पढ़ाई कीजिए। राजनीति आर्थिक रूप से अभी हम लोग बहुत पीछे हैं और मजबूत बनना है तो पढ़ाई करना होगा।
हमारी पहली।
कैमरा पर्सन खुशबू के साथ मैं शिखा सिंह, jantarmantar दिल्ली।